देखिए, अब हम आप लोगों को बताने वाले समास। आप एट में हो, सेवन्थ में हो, सिक्स में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में या कंपटीशन लेवल पे हो, कोई भी हो, समास सबके लिए समान है, ठीक है। संस्कृत में भी समास ऐसी पढ़ सकते हैं आप, मतलब इसी से छाट सकते हैं। समास क्या होता है? समास का मतलब ही समझ लो ना। समास विग्रह करना, कोई भी अगर आपको वर्ड दिया वो उसको विग्रह करो और समास के लिए विग्रह करने पर कुछ विभक्ति मिले, मतलब कुछ बीच में विभक्ति मिले तो वो एक टाइप का समास है, या फिर कुछ से जुड़ा हुआ है, मतलब विग्रह करने पर कुछ सेंटेंस बना लो और उससे पहचान लो कि समास है, ठीक है। जैसे कि देखो, समास होता है छः तरह का, जनरली सात होता है, मतलब कि मुख्यतः क्या होता है, छः तरह का समास होता है। पहला होता है अव्ययी भाव। पहला क्या होता है? अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास किस कौन सा होता है? प्रथम पद प्रधान होता है। इसमें प्रथम पद क्या होता है? प्रधान। प्रथम पद को ही बोलता है पूर्व पद। पूर्व पद प्रधान होता है, पद प्रधान। चलो ना, हमको इतना नहीं याद रखना है, हमको इतना नहीं याद रखना है कि पूर्व पद या प्रथम पद क्या होता है। सीधे अव्ययी भाव समास जो रहेगा उसका पहचानने का ट्रिक क्या है, पहचानने का ट्रिक क्या है? तो इसका ट्रिक है, जिस शब्द में स्टार्टिंग में बे लगा हुआ रहे, क्या लगा रहे? बे लगा रहे, प्रति लगा रहे, यथा लगा रहे, आ लगा रहे, या फिर शब्दों की पुनरावृत्ति हो, मतलब कि एक ही शब्द दो दो बार लिखा हुआ रहे, शब्दों की पुनरावृत्ति, शब्दों की पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति, ठीक है। वे, प्रति, यथा, आ और शब्दों की पुनरावृत्ति हो तो वहाँ पे वो जो समास होता है वह अव्ययी भाव समास होता है। कौन सा समास होता है? अव्ययी भाव समास। जैसे कि आप लोग एग्जाम्पल में देखते होंगे, यथासंभव, यथाशक्ति कौन सा समास है, आजीवन कौन सा समास है, प्रतिदिन कौन सा समास है, बेसहारा कौन सा समास है, प्रत्येक कौन सा समास है, ठीक है। शब्दों की पुनरावृत्ति बोल, दिनों दिन कौन सा समास है, रातों रात कौन सा समास है, तो ये सब अव्ययी भाव समास होता है, ठीक है। ट्रिक याद रखना, बे प्रति यथा आ, शब्दों की पुनरावृत्ति। एक और होता है भर, भर भी, जैसे कि देखो भर पेट, भर पेट रहता है ना, तो वो अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। कौन सा समास? अव्ययी भाव का समास का उदाहरण है। दूसरा होता है तत्पुरुष। दूसरा क्या होता है? तत्पुरुष। तत्पुरुष, इसका भी हम ट्वेल्थ क्लास का क्वेश्चन बैंक का सारा क्वेश्चन सॉल्यूशन भी अभी करेंगे, समास का सारा ऑब्जेक्टिव जितना पूछा गया अभी तक में। तत्पुरुष समास होता है जिसका उत्तर पद प्रधान हो या फिर दूसरा पद प्रधान हो, उत्तर पद, उत्तर यानी कि दूसरा या अंतिम, या अंतिम, पद की प्रधानता, पद की प्रधानता तत्पुरुष समास होता है। तो तत्पुरुष समास क्या होता है? जिसका दूसरा पद, अंतिम पद या उत्तर पद, उत्तर पद को ही बोलते हैं दूसरा पद या अंतिम पद की प्रधानता होता है, वो होता है तत्पुरुष समास। देखो तत्पुरुष समास हमको ये याद नहीं रखना है, ये तो मतलब कि जनरली बता दिए, ठीक है। तो हमको ये याद नहीं रखना है, हमको ट्रिक याद रखना है। क्या याद रखना है? ट्रिक, तत्पुरुष समास। अब देखो कोई भी एग्जाम्पल हो और पूछे ये कौन सा समास है, कौन सा समास है, अगर बीच में मिले कारक विभक्ति, बीच में मिले कारक विभक्ति, मिले कारक चिन्ह या कारक विभक्ति, वही बोलिए कारक विभक्ति, तो होता है अव्ययी, सॉरी तत्पुरुष समास। कौन सा समास? तत्पुरुष समास। जैसे कि एग्जाम्पल है राजकन्या, राजा की कन्या, जैसे कि एग्जाम्पल इसमें आप लिख सकते हैं, एग्जाम्पल नहीं लिखे, यथाशक्ति, प्रत्येक, बेचारा, आजीवन, दिनों दिन, रातों रात, इस तरह से भर पेट, ठीक है। इसी तरह से और भी आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। बीच में कारक विभक्ति मिले, ठीक है, तत्पुरुष समास क्या होगा? बीच में क्या मिलेगा? कारक विभक्ति। क्या मिलेगा? कारक विभक्ति। जैसे देखो राजकन्या, एग्जाम्पल के तौर पे राजकन्या, तो इसको तोड़ो, क्या करो? तोड़ो। तोड़ने पे क्या पता चलेगा? राजा की कन्या, तो की जो यहाँ पे आया वो क्या है? कारक, तो यहाँ पे तत्पुरुष समास आ गया। जैसे कि पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम, तो पुरुषों में उत्तम, पुरुषों में उत्तम को पुरुषोत्तम लिखते हैं। तो देखो ये शब्द है, इसको विग्रह किए, मतलब तोड़े बांटे, पुरुषों में उत्तम, तो यहाँ पे में आया बीच में, तो ये तत्पुरुष समास है। और फिर इसी तरह से आगे लिख सकते हैं युधिष्ठिर, युधिष्ठिर, तो युद्ध में स्थिर रहने वाला, युद्ध में स्थिर रहने वाला, तो में आया तो तत्पुरुष समास है। रसोई घर, रसोई के लिए घर, यानी कि बीच में आया के लिए, तो हो गया क्या? कारक विभक्ति बीच में आया, तो यहाँ पे कौन सा समास है? तो तत्पुरुष समास। तो इसी तरह से और भी आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। सीधे जो बढ़ रहे उसको तोड़ना, बीच में कारक विभक्ति लिख दिए, बीच में कारक विभक्ति मिले तो होगा कौन सा समास? तत्पुरुष समास। कारक विभक्ति अब कितना बोलेगा, कारक विभक्ति क्या होता है? तो देखो कारक विभक्ति यहाँ पे लिख देते हैं, कारक विभक्ति।
कर्ता ने कर्म को कर्म को करण से संप्रदान को के लिए, को के लिए, इसमें होता है के लिए का महत्व ज़्यादा, ठीक है। अपादान से अपादान से संबंध काके की की अधिकरण में या पर, अधिकरण में या पर, में या पर, ये सब। तो देखिए ये कारक विभक्ति है, ये जो यहाँ पे है ना, यहाँ पे लिखा हुआ ये कारक है, यही कारक है, ठीक है। तो जो तोड़े बीच में है ने, को, से, के लिए, से, का, के, की, में या पर या को, तो वो कौन सा समास आएगा? तत्पुरुष। जैसे देखो, राजा की कन्या, पुरुषों में उत्तम, युद्ध में स्थिर रहने वाला, रसोई के लिए घर, तो ये कौन सा समास है? तत्पुरुष। अगर आपको पूछ दे तत्पुरुष में कौन सा पद प्रधान होता है, तो दूसरा पद या अंतिम पद। कौन सा पद? अंतिम पद प्रधान होता है। अव्ययी भाव में तो प्रथम पद प्रधान होता है। चलिए दो समास हम लोग का कंप्लीट हो गए, हो गया। अब देखते हैं तीसरा। तो तीसरा आता है द्वंद्व समास। तीसरा आता है द्वंद्व। तीसरा कौन सा आता है? द्वंद्व। अब कौन सा समास आता है? द्वंद्व समास। द्वंद्व समास, द्वंद्व का मतलब होता है विरोधी। विरोधी कौन होगा? कोई और ही होगा। तो द्वंद्व का मतलब समझिए और, द्वंद्व का मतलब क्या समझिए? और। तो देखिए जब दो वर्ड जुड़े हुए रहेंगे, दो वर्ड जुड़े हुए रहेंगे और उसको विग्रह करने पर, तोड़ने पर और मिले, क्या मिले? और, तो वहाँ पे आता है द्वंद्व समास। कौन सा समास? द्वंद्व समास। द्वंद्व का मतलब विरोधी, विरोधी का मतलब और, कोई और होगा विरोधी, तो द्वंद्व का मतलब और, यानी कि जहाँ पे तोड़ने पर और मिले, क्या मिले? और, तो उसको क्या बोलते हैं? द्वंद्व समास। और कुछ कुछ वर्ड जो होता है स्लैश से जुड़ा होता है, डैश से जुड़ा हो रहता है, सारा नहीं है, कुछ कुछ डैश से जुड़ा हो रहता है जो अव्ययी भाव या कोई और समास भी होता है, लेकिन कुछ कुछ द्वंद्व ही होता है ज़्यादातर। जैसे माता पिता के बीच डैश होता है, राधा कृष्णा के बीच होता है, तो राधा और कृष्णा, तो यहाँ पे दो शब्द जुड़े होते हैं। कितने शब्द? दो शब्द, और दोनों शब्द की प्रधानता हो। द्वंद्व समास क्या होता है? दोनों पद की प्रधानता, सॉरी दोनों पद होगा, पद की प्रधानता होती है द्वंद्व समास में, दोनों पद की प्रधानता होती है। जैसे कि लोटा डोरी, माता पिता, राधा कृष्णा, राम सीता, एग्जाम्पल में ले सकते हैं राधा कृष्णा, लोटा डोरी। और इसमें पता है बीच में डैश रह भी सकता है, नहीं भी रह सकता है। माता पिता, भाई बहन, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। दोनों पद क्या है? प्रधान है। दोनों पद क्या है? प्रधान है। और देखो लोटा और डोरी, माता और पिता, दाल भात, दाल और भात, राधा कृष्णा, राधा और कृष्णा, और दोनों अलग अलग वर्ड होता है। दोनों क्या होता है? अलग अलग वर्ड होता है। दोनों पद की प्रधानता होती है और दोनों पद क्या होता है? अलग अलग होता है, अलग अलग। ठीक है, तो बुक का सॉल्यूशन करेंगे, आपको पता चल जाएगा। अब आता है चौथा, द्विगु समास। कौन सा समास? द्विगु समास। देखो इसको कैसे याद रखेंगे। देखो यहाँ पे लगा हुआ है द्वि, द्वि तो संस्कृत में द्वि का मतलब होता है दो, द्वि का मतलब क्या होता है? दो। तो संख्यावाचक जो समास होगा, जो संख्या से शुरू होगा, वह होता है द्विगु समास। जो संख्यावाचक होगा वह द्विगु समास होगा। जैसे कि त्रिभुज, त्रिभुज, चतुर्भुज, चतुर्भुज। इसी तरह और भी एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। तो इसमें भी ना द्विगु समास में कितना सारा बहुव्रीहि समास आता है, जैसे कि चतुरानन, दशानन, आगे में दस है, लेकिन वहाँ पे द्विगु समास नहीं होता। तो कैसे नहीं होता है वो बहुव्रीहि पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। द्विगु समास क्या होता है? जिसके आगे संख्यावाचक, देखो द्विगु, द्वि का मतलब दो, दो का मतलब संख्यावाचक। तो देखो यहाँ पे त्रि आया, त्रि का मतलब तीन होता है तो संख्यावाचक। चतुर आया तो चतुर का मतलब चार होता है, संख्यावाचक। चौराहा, चौराहा, चार राहे, आगे में संख्या आया तो संख्यावाचक। अब आता है पांचवा कर्मधारय समास। कौन सा समास? कर्मधारय समास। समास। तो कर्मधारय समास क्या होता है? विशेषण विशेष्य, विशेषण विशेष्य जो होता है वह होता है कर्मधारय। विशेषण विशेष, सॉरी विशेष्य, विशेषण का मतलब वही विशेषण, और विशेष्य का मतलब संज्ञा, विशेष का मतलब संज्ञा होता है। तो वैसा समास जिसका प्रथम पद विशेषण हो, दूसरा पद संज्ञा हो, ठीक है। और अब बाद में कभी-कभी उल्टा भी हो जाता है, ठीक है। पहला पद क्या हो? विशेषण, दूसरा पद क्या हो? संज्ञा। तो कर्मधारय समास। जैसे देखो नील कमल, नील कमल। तो देखो ना, इसको तोड़ो, समास का मतलब बताया विग्रह करना। तो कमल कैसा है? नीला है। तो कमल क्या है? विशेष, यानी कि कमल क्या है? संज्ञा है। कमल क्या है? संज्ञा है। और नीला क्या है? विशेषण है। क्या है? विशेषण। तो इस तरह से नील कमल कौन सा समास है? तो कर्मधारय। तो आपको एक बड़ी लाइन याद रखना होगा, कर्मधारय विशेषण विशेष्य, कर्मधारय विशेषण विशेष्य, द्विगु संख्यावाचक, द्वंद्व और द्वंद्व और। तो आपको याद रहेगा आसानी से। कर्मधारय का मतलब क्या होता है? विशेषण विशेष्य। नील कमल, तो विशेषण हो गया नील और कमल हो गया संज्ञा, नीला है कमल। फिर आता है पर महात्मा। महात्मा, महात्मा का अगर इसको तोड़े तो होगा महान आत्मा, महान आत्मा। तो महान क्या होता है? विशेषण। आत्मा क्या होता है? संज्ञा। प्रधानाध्यापक, तो अध्यापक है जो प्रधान है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रधान क्या होगा? विशेषण। अध्यापक क्या होगा? संज्ञा। तो ये होगा कर्मधारय समास। एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे बुक से, ठीक है। अभी फिलहाल इतना याद रखें, कर्मधारय विशेषण विशेष से, कर्मधारय विशेषण विशेष से होता है। छठा नंबर होता है बहुव्रीहि समास। कौन सा समास? बहुव्रीहि समास। अब देखो, वैसा समास जिसका अर्थ ही बदल जाए, अर्थ कुछ और निकले, कुछ और निकले, और निकले। जैसे आता है एग्जाम्पल में दशानन, एग्जाम्पल में दशानन, दशानन का मतलब होता है दस है आनंद जिसके। एग्जाम्पल में आता है दशानन, दशानन, दस है आनंद जिसके। देखो आगे में दस है लेकिन वह दिग्गु यानी संख्यावाचक नहीं है, क्योंकि इसका अर्थ चेंज है। त्रिभुज का मतलब तो त्रिभुज, चतुर्भुज का मतलब चतुर्भुज, चौराहा का मतलब चौराहा। दशानन का मतलब होता है रावण। क्या होता है? रावण। उसी तरह से आता है गजानन, गज के समान आनन, आनन का मतलब होता है सिर। तो गजानन कहा गया गणेश को। किसको कहा गया है? गणेश को। कुछ कुछ एग्जाम्पल इसमें आएगा संख्या वाला भी। चतुरानन, चार है आनंद, मतलब चार है सिर जैसे जिसके, चतुरानन। पीताम्बर, पीला है अंबर जिसका, किसको कहा गया? विष्णु को, पीताम्बर।
पीताम्बर किसको कहा गया? विष्णु को कहा गया। और भी इसका बहुत सारा एग्जाम्पल होता है। दशानन दस है आनंद, गजानन गज के समान आनंद, चतुरानंद चार है आनंद जिसके, मतलब चतुर है आनंद जिसके, पीताम्बर पीला है अंबर जिसका। बीना पानी, पानी का मतलब होता है हाथ, सॉरी पानी का मतलब होता है हाथ, बीना का मतलब बीना, तो जिसके हाथ में बीना हो यानी कि सरस्वती। फिर कमल यासनी मतलब जिसका आसन कमल हो तो कौन से ये होते हैं, तो सरस्वती। तो इसी तरह से आप समास को याद रख सकते हैं। बहुव्रीहि क्या होता है? अर्थ ही कुछ और निकले, अर्थ क्या निकले? कुछ और। अब देखो छठा आप लोग से जल्दी पूछता नहीं है, नए समास। कौन सा समास? नए समास। निगेटिव अर्थ, नकारात्मक सेंस, नकारात्मक। जैसे असत्य, जैसे मैं असत्य, असत्य, जैसे जिसको तोड़ेंगे ना तो ना मिल जाए, क्या मिल जाए? ना। असत्य यानी सत्य नहीं, असत्य का मतलब सत्य नहीं। उसे अनंत, अनंत का मतलब अंत नहीं, अनंत का मतलब अन, अंत नहीं। अमर, अमर जो मरेगा नहीं, ना मरने वाला को क्या कहा गया? अमर। तो ये सब क्या है? नकारात्मक है। तो नकारात्मक है तो कौन सा समास? नए समास। तो नए समास आपसे पूछता नहीं तो टेंशन नहीं लेना। द्वंद्व का मतलब एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। अव्ययी भाव समास क्या होता है? तो जो बे, प्रति, यथा, आ शब्दों की पुनरावृत्ति या विभर से शुरू होता है अव्ययी भाव समास होता है। जैसे यथाशक्ति, प्रत्येक, बेसहारा, आजीवन, दिनों दिन, भरपेट। तत्पुरुष समास बीच में कारक विभक्ति मिले, जैसे कि राजकन्या में मिला की, उसी तरह से इसमें मिलेगा पुरुषों में उत्तम, युद्ध में स्थिर रहने वाला, रसोई के लिए घर। कारक विभक्ति कौन कौन है हम लिख दिए हैं, ठीक है। अगला आता है कौन सा समास? द्वंद्व समास। द्वंद्व का मतलब क्या होता है? विरोधी। विरोध कौन करेगा? कोई और करेगा, तो इसमें और से जुड़ेगा। किससे जुड़ेगा? और से। जैसे देखो लोटा डोरी, माता पिता, भाई बहन, राधा कृष्णा, दाल भात, इसी तरह से रहेगा, ठीक है, रोटी सब्जी। अगला आता है द्विगु समास। कौन सा समास? द्विगु समास। द्वि का मतलब दो, दो क्या है? संख्यावाचक, तो जिसके आगे संख्यावाचक हो तो त्रिभुज होगा, मतलब त्रिभुज, त्रि है तो तीन भुजा, चतुर्भुज यानी चार भुजा, चौराहा यानी जिसमें चार राहें हो, ठीक है। अब देखो अगला आता है कर्मधारय। कर्मधारय का मतलब होता है विशेषण विशेष, विशेषण विशेष, वो समास कौन सा होता है? कर्मधारय। जैसे नील कमल, कमल कैसा? नीला है, इसकी विशेषता ये बता रहा है। महान आत्मा, आत्मा की विशेषता बता रहा है, तो पहले विशेषण आया तो महान है आत्मा, तो ये कौन सा समास? कर्मधारय। बहुव्रीहि याद रखेंगे। अर्थ कुछ और निकलता हो, अर्थ क्या निकलता हो? कुछ और। जैसे दशानन तो रावण, गजानन तो गणेश, चतुरानन तो चतुरानन विष्णु को बोला गया। पीताम्बर विष्णु को। नए समास, नकारात्मक बोध हो, जहाँ पे क्या हो, नकारात्मक बोध हो, तो वो नए समास होता है। तो चलिए अब इसका क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। ट्वेल्थ वाला जो क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशन किए हैं, क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन करते हैं, जो हिंदी में जितना भी अभी तक में समास पूछा गया है उससे, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हिंदी का मतलब कि समास वाला ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। देखिए आनंदमय, तो देखिए सबसे पहले इसको विग्रह करेंगे। आनंद में मैं है, मतलब कि आनंद में घुला हुआ है, आनंद में वह घुला हुआ, आनंद में मैं, बीच में आया में, यानी कि कारक विभक्ति। तो बताया थे जिसमें कारक विभक्ति आए वो क्या आता है, तत्पुरुष। अगला है नवरत्न। नवरत्न, नौ रत्न, मतलब कि नौ रत्नों से कुछ बनता है, तो नौ रत्न, तो आगे में आ गया संख्यावाचक, तो संख्यावाचक किस में है, द्विगु में होता है, तो कौन सा समास, द्विगु समास। अगला है चंद्रमौली। चंद्रमौली यानी जिसके मौली पर चंद्रमा हो, यानी जिसके सिर पर चंद्रमा हो, तो ये पता है शंकर जी के सिर पर चंद्रमा होता है, तो चंद्रमौली का मतलब होता है शंकर, तो यहाँ पे आ गया बहुव्रीहि। रसोई घर को तोड़ेंगे तो ऐसे, रसोई के लिए घर, तो बीच में आया के लिए, तो तत्पुरुष। अगला है चंद्रशेखर। चंद्रशेखर तो जिसके शिखर पर चंद्रमा हो, यानी शंकर जी, तो हो गए बहुव्रीहि समास। अर्थ चेंज हुआ तो कौन सा समास, बहुव्रीहि। अगला है बनमानुष। क्या है, बनमानुष। तो बनमानुष कौन सा समास है, वन में रहने वाला मनुष्य, बीच में आया में, तो तत्पुरुष समास। कौन सा समास, तत्पुरुष। ऐसे होना चाहिए बहुव्रीहि, पर यहाँ पे तत्पुरुष होगा। यहाँ पे लुप्त पद तत्पुरुष आया है, कौन सा, लुप्त पद तत्पुरुष। आगे देखेंगे त्रिफला शब्द में कौन सा समास है। त्रिफला शब्द में त्रिफला, आगे में त्रि है, इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, त्रिफला ही है, मतलब दूसरा अर्थ नहीं निकल रहा है, तो आगे में संख्या है, तो संख्यावाचक द्विगु। कौन सा समास, द्विगु समास। धीरे धीरे, तो बताया थे शब्दों की पुनरावृत्ति हो, देखो बीच में डैश है, तो डैश रहने से नहीं होता है द्वंद्व समास। शब्दों की पुनरावृत्ति है तो अव्ययी भाव समास। कौन सा समास, अव्ययी भाव। बताए थे जो बे, आ, भर या शब्दों की पुनरावृत्ति या फिर यथा से या प्रति से जो शुरू होता है शब्द, वह अव्ययी भाव होता है। कौन सा, अव्ययी भाव। तो यहाँ शब्दों की पुनरावृत्ति हो रही है तो अव्ययी भाव। प्रतिदिन, तो देखो प्रति से शुरू हो रहा है तो प्रतिदिन कौन सा समास होगा, अव्ययी भाव। प्रत्येक, तो प्रत्येक बना है प्रति जोड़ एक से, तो प्रत्येक भी कौन सा है, अव्ययी भाव। धनहीन, धन से हीन, धन से हीन, बीच में से आया तो तत्पुरुष समास। कौन सा समास, तत्पुरुष। रामानुज, राम का अनुज, राम का अनुज, तो राम का अनुज के लिए हो जाएगा राम का अनुज बीच में आया क्या? का कारक विभक्ति, तत्पुरुष समास। आज कल, आज और कल दोनों पद की प्रधानता, दोनों के बीच और आ रहा है, आज और कल, तो कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास। द्वंद्व में क्या आता है? और। पंचवटी, देखो पंच मतलब पांच, बटी का मतलब वटी, तो पांच बटी, तो वही आगे में संख्या, तो द्विगु समास। कौन सा समास? द्विगु। हाथ पैर, यानी कि हाथ और पैर, तो कौन सा समास? द्वंद्व समास। अगला है काम चोर। देखो काम से चोर या काम में चोर, काम में चोर, तो कौन सा समास बीच में आया? कारक विभक्ति, तो होगा तत्पुरुष समास। कौन सा समास? तत्पुरुष। लंबोदर कौन सा समास है? तो लंबा है उदर जिसका, तो लंबोदर कहा गया गणेश जी को। किसको कहा गया? गणेश जी को। उसी का, उन्हीं का उदर जो होता है लंबा होता है, तो क्या होगा उसके लिए? बहुव्रीहि। अर्थ चेंज हो गया, कुछ और अर्थ निकला, तो बहुव्रीहि। राजकुमार, राजा का कुमार, तत्पुरुष, बीच में क्या आया? राजा का कुमार। दाल रोटी, दाल और रोटी, द्वंद्व का मतलब और। घन श्याम, तो घनश्याम कहा गया है किसको? कृष्ण जी को। किसको कहा गया है? कृष्ण जी को। तो यहाँ पे बहुव्रीहि समास होगा। ये कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि। फाइनल एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ जाए, बहुव्रीहि ऑप्शन ना हो, तब कर्मधारय मानेंगे। इसमें आ जाएगा विशेषण विशेष्य। कौन सा? विशेषण विशेष्य। ऐसे ये है घनश्याम, दोनों आता है, बहुव्रीहि भी। घनश्याम का मतलब होता है कृष्णा, और कर्मधारय होगा क्योंकि ये इसकी विशेषता बता रहा है। श्याम जो है वह घन के समान है, श्याम जो है घन के समान है। घनश्याम कहा गया कृष्ण जी को, श्याम जो है घन के समान है। अगला है घनश्याम। अगला है चौराहा कौन सा समास है? चौराहा, चौ एग्जाम में आ जाए, बहुव्रीहि ऑप्शन ना हो तब कर्मधारय मारेंगे, ठीक है। बहुव्रीहि ऑप्शन है, कर्मधारय भी है, तो मारेंगे कौन सा? जो पहले रहेगा। अगर सिर्फ कर्मधारय है तो कर्मधारय मारेंगे, ठीक है। चौराहा कौन सा समास है? चौराहा कौन सा समास है? तो चौराहा आगे में संख्या, तो द्विगु समास। कौन सा समास? द्विगु समास। पीताम्बर क्या किनको कहा गया? तो पीताम्बर कहा गया पीला है अंबर, यानी कि विष्णु जी को, तो बहुव्रीहि समास। अगला आपाद मस्तक, देखो जिसके आगे आ आ जाए कौन सा समास? अव्ययी भाव, ऑप्शन सी।
कटखोदवा कहा गया काठ को खोदने वाला, काठ को खोदने वाला, तो काठ को आ गया बीच में, तो तत्पुरुष समास। कौन सा समास? तत्पुरुष। अगला गौशाला, गाय के लिए साला, या गौ को ही गाय बोला गया है, गाय के लिए जो साला होता है, के लिए आ गया तो तत्पुरुष समास। चिड़ी मार, चिड़िया को मारना वा, मारने वाला, चिड़िया बीच में आ गया को, तो हो जाएगा तत्पुरुष समास। कौन सा समास? तत्पुरुष। अगला है देवालय, देव के लिए आलय, के लिए आ गया तो कौन सा समास? तत्पुरुष। युधिष्ठिर, युद्ध में स्थिर रहने वाला, में आ गया तो कौन सा समास? तत्पुरुष। पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम, बीच में में आ गया तो तत्पुरुष। अधिकरण में होता है में या पर, बताया अभी लिखाए थे, तो हो जाएगा तत्पुरुष अधिकरण वाला। गौरी शंकर, यानी कि गौरी और शंकर दोनों अलग अलग है और से जोड़ रहा है, द्वंद्व, द्वंद्व और। रात दिन, रात और दिन दोनों अलग अलग है और से जोड़ रहा है तो कौन सा समास? द्वंद्व समास। कौन सा समास? दिख नहीं रहा है, द्वंद्व समास। अगला है राजकन्या, क्या है? राजकन्या, राजा की कन्या, तो तत्पुरुष। अगला आजन्म, यानी कि पूरा जन्म या जन्म भर, तो जिसके आगे आ हो तो कौन सा समास? अव्ययी भाव। कौन सा? अव्ययी भाव। देशभक्ति, देशभक्ति, देश की भक्ति, तो देश की, की आ गया तो तत्पुरुष, मतलब कारक विभक्ति है ना की, तो तत्पुरुष समान हो जाएगा। आगे देखिए यथाशक्ति, यथा आ गया अव्ययी भाव। कौन सा भाव? अव्ययी भाव। कमल नयन, कमल के जैसा नयन, तो यहाँ पे ना ये कर्मधारय भी है, बहुव्रीहि भी है। क्या है? कर्मधारय भी है, बहुव्रीहि भी है। तो जो पहले ऑप्शन आया है वो मारेंगे। देखो कमल नयन, नयन जो है वह कमल के समान है, नयन जो है वह कमल के समान है। तो यहाँ पे देखो संज्ञा विशेषण भी है, नयन का गुण बता रहा है कि कमल के समान है, तो संज्ञा विशेषण है या विशेषण विशेष्य है तो कर्मधारय होगा, ठीक है। और ये कमल नयन का मतलब होता है ब्रह्मा। कमल नयन किनको कहा गया है? ब्रह्मा को, तो बहुव्रीहि भी है। तो जो पहले ऑप्शन रहेगा वो मारेंगे। अगर ऑप्शन में ये ना होता तो ये मारते, अगर ऑप्शन में ये ना होता तो ये मारते, लेकिन दोनों हैं तो जो पहले रहेगा वही मारेंगे। अगला है पाप पुण्य, पाप और पुण्य, पाप और पुण्य बीच में और आया तो द्वंद्व समास। कौन सा समास? द्वंद्व समास। चतुरानन, चार है आनंद जिसके, यहाँ पे देखो बीच में लिख भी दिया, ऐसे तो हम पहले ही बता चुके हैं। चार है आनंद मतलब सिर चार किसका होता है, तो यहाँ पे अर्थ कुछ और निकलता है।
तो हो जाएगा क्या? बहुव्रीहि। यथाशीघ्र, यथा लगा हुआ है तो कौन सा समास? अव्ययी भाव समास। चतुर्भुज यानी कि जिसका चार भुजा होता है तो चतुर संख्या आया तो द्विगु समास। देश विदेश कौन सा समास है? देश और विदेश, देश और विदेश, तो आगे में क्या आया, बीच में क्या आया? और, तो और से जुड़े तो द्वंद्व समास। तो बस इतना ही आपको समास में ऑब्जेक्टिव पूछा था अभी तक में, ग्यारह से लेके बाईस तक का पूरा सॉल्यूशन है, तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा। बहुत ईजी है समास, कभी कभी पाँच से छः नंबर पूछ देता है। दो हज़ार इक्कीस में आठ नंबर का पूछा था, बाईस में तीन ही नंबर पूछा है। तो आप इसको देख लीजिए, छोटा सा टॉपिक है, ईजी भी है, तो आप एग्जाम में तीन चार नंबर या फिर आठ नंबर दे तो आठ नंबर आप पा सकते हैं।